नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आपके अपने चैनल ग्यान गुरु एकडमी में दोस्तों आज मैं एक नए कोर्स की शुरुआत कर रहा हूं कच्छा 12 एक मिना डूप जाई एक थोड़ा सा अब देखिए मैं यहां पर आपको क्या बताने वाला हूं यहां पर मैं आपको पत बात हो रही है तो आपके लिए बहुत बड़ी खुसकवरी है अगर आप भोगोल की शुडेंट है तो भोगोल भी आप आपके चैनल पर पढ़ा जा रहा है तो बच्छों भोगोल की आप तैयारी कैसे करेंगे पूरे आपके 100% की तैयारी आपके बोड़ एक्जाम से पहल चेप्टर वाइज करांगा यह भी कोई नहीं है कि बच्छों इधर उदर समय बिल्कुल चेप्टर वाइज करांगा तो दोस्तों जादस जादस दोस्तों मैं अपने सेर कर दीजिए और बता दीजिए कि भोगोल के क्लासे आपके अपने चैनल ग्यान गुरू एकेडमी प पढ़ते हैं इनके लिए कोई क्लासी नहीं चला जा रहा है तो बच्छों मैं आपके लिए मैं इन सब्जेक्टों को पढ़ा रहा हूं तो आप जादे से जादे इस वीडियो को सेर किजिए ताकि आपका बच्छों फाइदा हो सके और इसके साथ हमारा जो चैनल है यह भी कर सकी यह नगी कहने का मतल़ गया कोई है अगर आप थोड़ी सी आप साहधा करते हो अप वीडियो को सेर करते हो अप बढ़ को बढ़ाँगा और जूरी से वी जादे पोड़े जहन रने लगे लेकिन आप तो उर्चछों मैं आपन आप कुल ही प्रिपेरेशन करा के भेजूंगा ठीक है तो थोड़ी सी बस आप लोग सहायता कर दीजिए और सहायता में कुछ नहीं करना आपको वीडियो सेयर करना है अपने दोस्तों को बताना है कि इस चैनल पर आपके इंटर का पूरा सलेबस पढ़ाया जा रहा है ठीक है बच तो आप लोग भी थोड़ा सेयर किजिए वीडियो को जादस जादस हमारे वीडियो का फायदा मिल सके ठीक है तो आए पहला चैप्टर हम सुरू करेंगे इस ठीक है आप जैसा कि आपने देखी लिया होगा बचो पहला चैप्टर धमनेल पे आए शुरू करते हैं पहले हम प्रितिवी का वरणन करना तथा इसके बदलते रूप का वरणन करना जियोगराफिक असाबदिक रूप होता है क्या होता बचो प्रितिवी का वरणन करना तथा उसके बदलते रूप का वरणन करना क्लियर है चलिए भुगोल की ज्यान या फिर भुगोल को ज्यान की सखा जननी कहा जाता है नेक्स्ट पॉइंट माना भूगोल मनुष्य तथा उसके परेवरण के परास्परिक संबंदों का बोध कराता है क्लियर है चलिए नेक्स्ट पॉइंट भूगोल की इस साखा जो माना भूगोल है का ध्यान उननीसीवी सदावधी के अंत में चार्ल्स डार्विन की पुस्तक चार्ल्स डार्विन की जो पुस्तक थी बचो वरीन आप इस प्रेसिज के प्रकासन के समय हुआ लोगों की इस बिसे में जिग्यासा भी बढ़ी उसके बाद लोगों की इस बिसे में क्या हो गई बच्चो जिग्यासा भी बढ़ गई, अब नेक्स्ट पॉइंट देखे, इंपोटेंट पॉइंट से हैं सारे, आप इने पेंडाउन करते चलिएगा, रेट जेल जिने आधनिक मानव भूगोल का जनक भी कहा जाता है, इन्नों ने, ठीके, रेट जोल ने क्या क्या इन्नों ने लिखा क्या लिखा बच्चो, कि मानव को जिवित रहने, ठीके, इन्नों ने क्या लिखा था अपनी पुस्तक में, मानव को जिवित रहने के लिए वातावरण में स्वयोग प्राप्त करना आवश्यक है, इनकी पुस्तक का क्या नाम था बच्चो, ठीके, एंत्रो पर ठीके, और इस पुस्तक में लिखा था, मानों को जिवित रहने के लिए पर्यावरण में स्वयोग करना अनिवार है, अगर किसी मानों के जिवित रहना है, तो उसको पर्यावरण में क्या करना बच्चो, श्योग करना आवश्यक है, अनिवार है, और यहां पे जो पुस्त प्रकृत के अनुसार ही जीवन जीता था जो मनुश्य की प्रारंबी के वस्ता थी उसमें प्रकृत के अनुसार अपने को ढालने की कोशिष कोई परेवरणिये निश्चेवाद कहा गया क्लियर हो गया चलिए अब यहां पर देख लिजिए एलेंसी सेपल रेट जेल की एक अ एक अमेरिकी सिस्टा थी उन्होंने बताया था कि जो मानव भूगोल है यूमन जियोग्राफिक मानव भूगोल ठीक है बच्चों काउन सा भूगोल मानव भूगोल और इस तरी प्रत्वीत था क्रियासिल मानव के बदलते रिस्तों का बोध कराता है नेक्स्ट पॉइंट है प्रकृत के नियमों को समझ कर ही मानव ने प्रदोगी की का विकास किया और प्रकृत को अपने अनुसा ढाल लिया इसे ही संभावनावाद कहा गया अगर आपसे पिछा जारा एक संभावनावाद किशे कहते हैं तो आप बतायांगे प्रकृत के नियमों को समझ कर मानव प्रोद्योगी की का विकास किया और प्रकृत को अपने अनुसा ढाल लिया इसे ही संभावना वाद कहा जाता है इसे ही संभावना वाद कहा गया क्लियर है ठीक है अब यहां पर देख लिजिए नव निश्चे वाद जिसे आधिनिक निश्चे वाद था बैज्यानिक निश् Griffith Taylor है अब बच्चों यहाँ पर कुछ प्वाइंट और हैं यहाँ पर देख सकते हैं कि 9 निश्चे वाद प्रक्रीत पर पुण निर्भरता हैं प्रक्रीत के अतिदोहन दोनों का निशेद करता है यह मध्यमारक को अपनाने का समर्थक है यह मद्यमारक को बच्चों अपनाने का क्या है शमर्थक है नेक्स्ट पॉइंट देख लिजिए प्राचीन समय से लेकर आज तक मानो भुगोल के अध्यान छेत्र एवं उपागमों में परिवर्तन होता रहा है नेक्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं मानो भुगोल के अंतरगत कई छेत्र एवं उप छेत्र सामीले जैसे समाजिक भुगोल राजनीतिक भुगोल आर्थिक भुगोल आदी ये सबी चीज़े बच्चो शामीले तो आइ थिंक की बच्चो आज हमने कई पॉइंट सब लोग को बताया अगर आपको ये चीज़े सारी समझ में आई हैं वीडियो को जरूर लाइक किज़ेगा और आप चाहते हैं कि इसी तरह से हम आपके यूटीब चैनल ग्यान एकेडिमी पे ठीके जियोग्राफी के क्लासे प्रिपेरली रेगुलर एदम चलाएं तो आप ज्यादे से ज्यादे दोस्तों को सेहर किजिए ज्यादे से ज्यादे लोगों को आकर यहां पढ़ने के लिए कहिए मुझे लगेगा बचो कि आप लोग पढ़ना चाहते हैं मैं अच्छी तरह से वीडियो बना बना के आप लोग को बचो मैं यहां पे जियोग्राफी का पूरा सेले बस कंप्लीट करा देंगो वह भी इंपोर्टेंट क्वेस्टन के साथ तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो ज्यादस ज्यादस वीडियो उसको सेहर किजिए और कमें पॉक्स में कमेंट करके हमें बताईए सर यहां हमें जियोग्राफी का क्लास चाहिए और बताईए इतना जरूर आप लोग बताईएगा कि हमारे जो पढ़ाने का तरीका है वह आप लोग को कैसा लगता है ठीक है तो अभी तक आप भी चैनल पर नहें तो चैनल को सब्सक् झाल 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 झाल